हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel paint junction Panipat में। ये देखिए हमने जो है फ्लश डोर पर जो है PU Polish की हुई है। इस वीडियो में आप देखेंगे कि पीयू सीलर कैसे किया जाता है फ्लश डोर पर। ये देखिए इस तरह का ये फ्लश डोर है, इसमें जो डिज़ाइन है वो ग्रूव में काट कर बनाया हुआ है। ये देखिए फ्लश डोर पर जो टीक प्लाई लगाई हुई है उसमें काफ़ी सारे जो है ग्रूव काटे हुए हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं जो है टीक प्लाई के जो फ्लश डोर के अंदर जो कीले लगी होती है टीक प्लाई को रोकने के लिए, उसको जो है हथौड़ी की सहायता से हमें अंदर कर लेना है थोड़ा थोड़ा, ताकि जो है वो पॉलिश के समय नज़र ना आए। उसके ऊपर हमने जो है ये wood filler जो है बनाने के लिए wood filler को हमने जो है तीन पाउडर का प्रयोग किया है। ये कच्चे पाउडर होते हैं दोस्तों, ये ब्राउन सेना, येलो सेना, रेड सेना है। ये आपको हर पेंट शॉप पे मिल जाएंगे। ये तीनों कलर को हमने जो है दोस्तों wood filler के अंदर थोड़ा थोड़ा जो है अपनी मैचिंग के हिसाब से बना लिया है। आप भी अपनी मैचिंग के हिसाब से इसे बना सकते हैं। और इसे मिक्स करने के बाद देखिए इस तरह का पेस्ट हमारा तैयार हो गया था। इसमें दोस्तों ग्रूव काफ़ी सारे थे, तो हमने किलो की रिपेयर के साथ साथ ग्रूवों में भी अच्छे से पूरे डोर पर ही फिलिंग कर दी है दोस्तों इस wood filler की। और ये देखिए जो ग्रूव के अंदर से हमने जो है wood filler को एक ऐसे ही फट्टी की सहायता से बाहर निकाल लिया, ताकि जो जितने की ज़रूरत है उतनी उतनी जो है wood filler हमारी रुक जाए wood filler के जो ग्रूव है बने हुए दरवाजे के उसके अंदर। और ये देखिए दोस्तों हमने 220 नंबर का प्रयोग किया है। इस wood filler को हमने जो है पलाई में से पूरा निकाल देना है, जहाँ पर जो है खड्डे जो कील वाले जो खड्डे थे केवल उस उसमें ही हमें wood filler को रुकने देना है। बाकी जो है हमने सारा घिसा घिसा कर इसको पलाई में से, दरवाजे की पलाई में से निकाल दिया है। ये देखिए हमें रेशा जो है प्रॉपर दिखना चाहिए इसका। और हमने जो है साफ ब्रश लेकर wood filler को हटा लिया है। और ये देखिए जो कारीगर यूज़ कर रहा है ये एक THINNER है दोस्तों। THINNER से हमने दरवाजे की धुलाई करके रेशा अच्छे से देख लेना है कि कहीं पर भी wood filler रुका हुआ नहीं होना चाहिए। पल्ले की धुलाई करने के बाद देखिए दोस्तों हमने जो है इस पर walnut walnut Stainer का प्रयोग किया है। आप चाहिए तो चारकोल हुई, रोजवुड हुई या वेंगे वेंगे Stainer हुई, किसी का भी टीक Stainer किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। हमने यहाँ पर Walnut Stainer लिया है।
Stainer लगाने के लिए देखिए दोस्तों हमने दो दो कपड़े लिए हैं। एक जिससे हमने कलर लगाया है प्लाई पर, फ्लश डोर की दरवाजे की प्लाई पर, और दूसरे कपड़े से जो है दोस्तों हमने उसको साफ़ कर लेना है ताकि कोई धब्बे ना बने, क्योंकि कलर जगह कहीं कहीं जगह रुक जाता है दोस्तों तो वो धब्बे दिखाई देते हैं। ये देखिए इस प्रकार से हमने पूरे दरवाजे पर जो है अच्छे Stainer को यू लगा लिया है और उसको हमने सफाई भी कर दिया है एक साफ़ कपड़े से। ये मलमल का कपड़ा होता है दोस्तों, ये पेंट शॉप पर ही आपको मिल जाता है। Stainer लगाने के दोस्तों पंद्रह मिनट, पंद्रह से बीस मिनट बाद अब हम इस पर सीलर का प्रयोग करेंगे। तब तक जो है दोस्तों ये Stainer जो है सूख जाएगी जो हमने दरवाजे पर अप्लाई करी है। ये देखिए दोस्तों ये PU SEALER है। ये PU SEALER हमने अगर एक लीटर लेना है दोस्तों तो आधा लीटर हमने इसका हार्डनर लेना है और 400 से 500 ml तक हम THINNER ले सकते हैं। जिस प्रकार से आप अपनी सेटिंग के हिसाब से THINNER मिला लीजिए। एक लीटर SEALER के अंदर दोस्तों हमने 500 ml जो है हार्डनर मिलाया है और 500 ml जो है PU THINNER का प्रयोग किया है। इसमें कोई एनसी THINNER का यूज़ नहीं करना होता दोस्तों, नहीं तो जो है हमारी पॉलिश जो है ख़राब हो जाएगी। इसमें PU THINNER का ही प्रयोग करना है। PU THINNER और एनसी THINNER दो है दोस्तों, अलग अलग चीज़ें होती है। ये देखिए इस पर लिखा हुआ ये PU THINNER है। ये THINNER को आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा माल के हिसाब से जो है बना सकते हैं। अब देखिए दोस्तों हमने जो है SEALER के इस दरवाजे की जो हमने साइड तैयार कर ली है Stainer लगाने के बाद। अब देखिए अच्छे से सूख चुकी है Stainer. ग्रूव आप शुरुआत में ना भी भरिएगा दोस्तों तो कोई दिक्कत नहीं है। ग्रूव के अंदर जो है कलर बाद में भी आप कलम से भर सकते हैं। हम पहले इस पर जो है SEALER अप्लाई कर रहे हैं पहला कोट। ये देखिए पहला कोट हमने जो है इसका सीधा लगाया है। sealer ki bharai करते समय दोस्तों हमने इस पर दो से तीन कोट अप्लाई करने हैं। कहीं पर भी SEALER को दोस्तों छोड़ना नहीं है, एकदम सफाई से हमने SEALER को अप्लाई करना है।
अगर आप हमारे चैनल पर दोस्तों नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। पेंट और पॉलिश से रिलेटेड वीडियोज़ हमारे चैनल पर आती रहती है। ये देखिए जो है सीलर लगने के बाद देखिए प्लाई का जो है कलर सही से दिखाई दे रहा है। सीलर का प्रयोग दोस्तों हम प्लाई की जो नसें होती है उसको भराई करने के लिए यूज़ करते हैं। इसमें भी दोस्तों अच्छी चमक होती है PU SEALER में भी। अभी हम दो तीन कोट लगाने के बाद आपको दिखाएंगे कि इसके अंदर कैसी चमक आ जाती है। और बाकी भी सीलर से आगे का प्रोसेस देखने के लिए दोस्तों हमारे वीडियोज़ आगे भी देखिएगा कि आगे हमने क्या-क्या प्रोसेस करना होता है। और अगर आप Duco paint से रिलेटेड या Royal Paint से रिलेटेड या Plastic PAINT से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाकर आप प्लेलिस्ट देख सकते हैं। उसमें जो है Royal Paint के बारे में भी बताया गया है और Duco paint के बारे में भी वीडियोज़ अवेलेबल हैं। ये देखिए हमने इसको जो है दो से तीन कोट सीलर का डाल दिया है, तब इस प्रकार की जो है चमक आ गई है। अब इससे आगे की वीडियो देखने के लिए दोस्तों हमारे अगले पार्ट का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि इसमें जो है पार्ट लंबा हो जाता है एक ही पार्ट में, इसलिए हमने दूसरा पार्ट इसका बनाया।